सभी को राधे राधे, राधा वल्लभ श्री हरिवंश। I hope so सब अच्छे होंगे। और चलिए देख लेते हैं आज के DIY. तो आज है मेरे पुराने दिए कुछ जो पिछली दिवाली के पड़े हुए हैं मेरे पास। और ये जो चौड़े वाले बर्तन है ना, इनमें मैंने जो बोए थे, एक में पिछले साल बोए थे, दो में अब के साल बोए थे। और ये दिए देख सकते हैं आप कितने गंदे हो रहे हैं, क्योंकि दिए जब जलाते हैं हम इनमें तो ऑयल लग जाता है ना, फिर इन्हें ऐसे ही छोड़ देते हैं। कहीं मैंने छत पर रख रखे थे तो मट्टी वट्टी लग के बहुत गंदे हो गए हैं, देख सकते हैं आप। तो इन्हें पहले क्लीन करना है मेरे को। अभी मैं सारे इकट्ठे करके लेके आई हूँ, तो क्लीन करने के लिए मैंने एक बाल्टी में ट्रांसफ़र कर लूँगी सारों को, ताकि मुझे एक एक ना करना पड़े। और इनमें अभी किसी किसी में तो बत्ती भी लगी हुई थी, क्योंकि जलाते रहते हैं, फेंकती नहीं हूँ मैं, क्योंकि मैं गमलों में नीचे डाल लेती हूँ ना, तो इस्तेमाल हो जाते हैं। तो अभी मैं सारे इकट्ठे करके लेके आई हूँ। कुछ तो गमलों में लग गए थे और बहुत सारे दिए लेके आती हूँ मैं दिवाली पे, कम से कम 200-300, तो वो पूरे साल मेरे इस तरह का अगर मुझे कुछ करना है तो चलते रहते हैं। अब मैं इसके लिए गर्म पानी कर रही हूँ, तेज़ सा गर्म। और ये सारे एक बाल्टी में कर लिए और इसमें डाल रही हूँ थोड़ा सा डिटर्जेंट, जो कपड़े धोते हैं वही वाला है। और इसमें गर्म पानी डालूंगी, एकदम तेज़ सा गर्म, तो उससे ना इनकी चिकनाई हट जाएगी, तो ये पेंट आसानी से पकड़ लेंगे। अगर चिकनाई लगे रहेंगे तो पेंट भी नहीं पकड़ते हैं दिए। एक दो बार मैंने पहले करके देखा है, तो धोना ज़रूरी है। धो के पहले सुखा लेंगे, उसके बाद इन पर वर्क करेंगे। तो अच्छे से मैं इनको धो लूँगी। और एक दो दिए पे ज़्यादा मट्टी सी लग रही थी, तो मैंने सोचा उसको अच्छे से क्लीन कर लेती हूँ। तो मैं ये जो ब्रुश होते हैं ना ख़राब, तो उनसे रगड़ के इनको साफ़ कर रही हूँ। ज़्यादा तो सब तो गंदे नहीं थे इतने, लेकिन एक दो ऐसा ना जिसमें मट्टी ज़्यादा इकट्ठी हो गई थी, तो वो वाले थोड़े ज़्यादा गंदे थे, तो मैंने वो सब साफ़ करके और जित जिस जिस डिज़ाइन के मेरे पास दिए हैं ना, वो सब मैंने अलग अलग कर लिया। कुछ छोटे हैं, कुछ थोड़े बड़े हैं। तो अभी मैंने ये एक उरली तो मैंने आपके सामने देख रहे हैं आप, उल्टी रख दिया, इसके चारों तरफ दिए रख रखे हैं, और एक ये है। तो एम सील आती है ना, उन दोनों को मिक्स करके अब मैं इन्हें चिपकाऊंगी। और ये मैं पहली बार ही कर रही हूँ, मतलब देखती हूँ कैसा रिजल्ट आएगा इनका। तो ये दोनों को मिक्स करके थोड़ा सा टाइम तो लगता है, लेकिन हाँ अच्छा हो गया, ऐसा नहीं है कि नहीं चिपकते। तो ये मुझे ऐसे चारों तरफ देखो, ये जस्ट अभी अभी चिपका है, मैं हल्का सा आपको उठा के भी दिखा रही हूँ तो छूट नहीं रहे हैं। तो ये अच्छे हो जाएंगे मजबूत। आपको पूरी रात के लिए छोड़ना पड़ेगा, क्योंकि इस काम में कम से कम दो दिन लगेंगे आपको, क्योंकि रात को करेंगे तो पूरी रात आप सूखने के लिए छोड़ दीजिए, नेक्स्ट डे आप पेंट कर लीजिए। तो मेरे दो हो गए हैं, और एक ये वाली उरली है ना, ये वाले मेरे पास सेवन दिए हैं, मुझे अभी सेवन ही मिले हैं, थे तो ज़्यादा ये, तो अभी इनके ना किनारी बनी हुई है दियों पर थोड़ी सी, तो उस किनारी को मैं ऐसे ही ना साइड से चिपका दूँगी ऊपर से ही, बाद में इन्हें उल्टा करके रख दूँगी चिपकने के लिए। तो ऐसा हल्की सी किनारी है ना, तो ऐसे यहाँ पे हम सील लगा कर हल्का सा टक कर दूँगी, तो ये यहीं पर रुक जा रहे हैं इस तरह, देखो। और ये अगर पूरे ज़्यादा मिल जाते तो मैं पूरा भर के लगाती इसको, लेकिन अभी मुझे ये सात दिए मिले थे तो मैंने इनसे यही डिज़ाइन बना दिया। देखो ये मैंने नीचे रख दिया सूखने के लिए, और ये क्या मैं, काम मैंने रात को किया था। और नेक्स्ट डे मॉर्निंग में देख सकते हैं आप, ये मेरी दोनों उरली सूख गई हैं। देखो बहुत अच्छे लग रही हैं अभी से ये। इनमें आप ऐसे भी सिंपल बिल्कुल मतलब बीच में पानी भर के उसमें फूल डाल दीजिए और चारों तरफ दिए जला दीजिए, या चारों तरफ अलग कलर के फूल रख दीजिए, तो कितने सुंदर लगेंगे ये। सजाने का तरीका आपका अलग-अलग हो सकता है, और अगर आप अपने वेस्ट दियों का इस्तेमाल करना चाहते हैं तो आप इस तरह कर सकते हैं। तो ये वाइट पेंट करूँगी पहले मैं इन पे, और उसके बाद करूँगी गोल्डन। बल्कि मेरे साथ हुआ क्या, फ़ोन में कुछ ख़राब हो गया, जब मैंने वाइट पेंट किया ना तो पूरी वीडियो, वो वीडियो बनी ही नहीं वाइट पेंट करने वाली। और फिर जब मैंने देखा कि देख कैसी वीडियो बन रही है, तो पता चला कि फ़ोन में तो वीडियो ही नहीं बन रही थी। तो फिर अब मैंने फ़ोन ठीक किया, तब तक मैंने इन पर गोल्डन पेंट भी मैं कर चुकी थी। तो उसके लिए मैं माफ़ी चाहूँगी आपको कि वाइट पेंट का और गोल्डन पेंट का वीडियो मैं आपको नहीं दिखा पाई इसमें वीडियो में। तो आप पेंट करने का तरीका तो हम सब जानते ही हैं, बस शुरू ही किया था वीडियो तभी बंद हो गई होगी। और अब जब मुझे पता लगा ना कि बंद होगी, तब तक मैं गोल्डन भी कर चुकी थी। तो गोल्डन कलर होने के बाद देख सकते हैं आप, अभी गिल्ला है ये, लेकिन मैंने उल्टा करके सीधा करके इन पे कर दिया अच्छे से। एक कोट हुआ है अभी, एक कोट मैंने बाद में किया। और ये इनका फाइनल लुक है। देखो बिल्कुल मार्केट में आपको मीशो पे, अमेज़न पे ये सब उरली मिलेंगी चार चार सौ पाँच पाँच सौ रुपये की। और ये हमारी घर में बन के तैयार होगी है। बस एम सील का खर्चा हुआ है। गोल्डन पेंट मेरे पास पहले से रखा था और मुझे इसके तीन दिए और मिल गए थे, तो मैंने ये तीन दिए इसमें और चिपका दिए। पायल बल्कि गुस्सा हो रही थी, कह रही तुमने डिज़ाइन बिगाड़ दिया, लेकिन मुझे लगा कि मैं चिपका देती हूँ जब मुझे दिए मिल गए हैं। तो ये आप देख सकते हैं कुछ ऐसा लुक आया है इनका। तो अब चलते हैं अपने नेक्स्ट DIY की तरफ। और ये तो मैं बना रही थी, मतलब पायल ने मुझे बिना बताए ही वो कर लिया है। देखो ये मैं इस तरह के वो बना रही हूँ कमल के, जो आजकल चल रहे हैं ना बहुत ज़्यादा, आप देखते होंगे। तो मैंने सोचा मैं इन्हें घर में बनाती हूँ। तो तीन पीस तो बन गए, इसका मैं वीडियो नहीं बना रही थी।
लेकिन काफ़ी लेट हो गया था तो पायल कहती सोने के लिए, फिर उसने वीडियो भी बना दिया। तो इन्हें बनाने के लिए मैंने एक घंटी ली है, इसमें अलग अलग तरह के मोती डाले हैं। मोती आप अपनी पसंद के डाल सकते हैं और लंबा छोटा जैसा आप बनाना चाहते हैं वो भी अपनी पसंद का बना सकते हैं। तो घंटी के ऊपर ऐसे ही ये लंबे वाले और गोल्डन और वाइट वाले मोती डालने हैं। जो ये लंबे वाले ना, तो ये फाइव मोती की एक लड़ मैं बना रही हूँ, मतलब फाइव मोती वाली एक लंबी लड़ और चार मोती वाली बनाऊंगी इसकी छोटी वाली। और ये जो कमल का फूल है ये दस रुपये का एक दिया है यहाँ पे, महंगा तो दिया है मतलब, पर हाँ मुझे बनाना था कुछ डिफरेंट अपने लिए, तो इसलिए मैं ख़रीद के लेके आई थी। तो इसमें होल होते हैं दोनों तरफ, नीचे से धागा डाल दिया और ऊपर भी फिर हम इसमें मोती डाल देंगे दो, गोल्डन और वाइट। और उसके बाद हम डालेंगे इसमें ये जो मोगरा के फूल आते हैं ना, ये मुझे मार्केट में तो मिले नहीं ये, लेकिन एक शॉप पर ना ये लड़ी टंग रही थी, इनमें ये लगे हुए थे वाइट वाले, तो मैं ये लड़ी खरीद के ले आई थी उनसे। तो इसे कट करके मैं इसमें से ये लगाऊंगी। बल्कि वो पूछ रही थी, कह रही किस लिए चाहिए, तो मैं फिर मैंने सोचा, मैं कहा मुझे ये वाइट वाले चाहिए, तो उन्होंने कहा आप इन्हें काटोगी, मैंने बोला हाँ। तो अब मैं इनमें से काट के ये वाइट वाले निकाल रही हूँ, क्योंकि मुझे ये कमल के साथ ही बनाने थे, मुझे इसी डिज़ाइन के बनाने थे, तो इसलिए मैंने ये बनी बनाई लड़ी काट दी है। और आप इस तरह इन्हें, इनका भी पैकेट मिलता होगा वैसे मार्केट में, बहुत ज़्यादा तो मैंने सर्च नहीं किया, लेकिन हाँ जितना जब मुझे ये इजीली मिल गए थे तो मैंने यही कटिंग करके इसमें से ये बना लिए हैं। इसके ऊपर फिर पांच गोल्डन और पांच वाइट मोती डालने हैं हमें। लंबी या छोटी आप अपनी पसंद से बना सकते हैं। मैंने पहले बनाया और इसके ऊपर एक हुक आता है जिससे हम इसे कील में टाकते हैं, ये भी पाँच रुपये का एक आता है, तो वो भी मैंने ऐसे ही इसमें, और नीचे ये दो छोटी छोटी लड़ और बना के टांग दिए मैंने। ये छोटी लड़ बनाई है मैंने चार मोती की। तो आप फाइनल लुक इसका कुछ ऐसा है, देख सकते हैं आप। और अपने हाथ की बनी चीज़ों से अपना घर सजाने का एक अलग।
मम्मी सो जाओ ना। टेक your time क्या हो गया? हाय हाय।
अभी सोऊंगी, बस ये लास्ट है, इसको कंप्लीट कर। और आज है होली का दिन, हम जा रहे हैं कथा सुनने के लिए। मुझे बुलाने के लिए आई थी प्रीति कथा सुनने के लिए। उसके बाद हमने खूब सारा फ़ोटो शूट किया है जो मेरे नेबर्स हैं उनके साथ, और उसके बाद बस खाना पीना बनाया, तो देख सकते हैं आप।
मम्मी मुझे भूख लग रही है।
हाँ जी बेटा, अभी बन रहा है देखो खाना, पूड़े बन रहे हैं, अभी कचौरी बनेगी, आलू की पिट्ठी बना ली मैंने, आटा लगा दिया है, और देखो ये सब्जी बना दी है आलू मटर की, ठीक है।
हम्म। मटर हम्म।
और ये पायल ने तो अभी पोहा खाया था, अभी भर गया?
पर वो तो छुपे खाया।
अच्छा अच्छा ठीक है, अभी बना रहे हैं पूड़े बना के फिर कचौरी बनाऊंगी पूजा करके, ठीक है।
ठीक है।
ऐसे गोल गोल पूड़े बनाओ।
कुछ भी डिज़ाइन बना दो गोल, ऐसे गोल बना रहे हो।
गोल ही अच्छे लगते हैं पूड़े।
ओह।
बाबा जी।
हाँ हमारे दादाजी।
हाँ बाबा जी इतने बड़े बड़े पूड़े खाते थे, इतने बड़े बड़े,
हाँ। ओए होए।
ऐसा बोलते थे और बड़ा बनाओ।
<laughs> तो मम्मी छोटे बनाते हो।
नहीं मम्मी बड़े बनाती थी दादाजी के लिए, बहुत बड़े बड़े।
हाँ। वैसे मम्मी जो वैसे जैसे आपने ये गोल बनाए हैं, मुझे लगा जैसे पूरी साइकिल आती है पतला, वो नहीं बनते।
हाँ वो उसमें एक मोल्ड आता है, मोल्ड वो रखना पड़ता है, फिर उसमें डालो तब बनते हैं।
अच्छा।
हाँ
हमें नहीं पता बीबी कैसे बनाते हैं पूरे।
बीबी भी ऐसे ही बनाती है, बीबी से ही तो सीखा है मैंने। होली अष्टमी में हमारे यहाँ यही चीज़ें बनती है, हलवा भी बनता है, मैंने हलवा भी बनाया था। और अब मैं बैठ गई हूँ पूजा करने के लिए। खाना रख लिया, इसकी बुआ की साड़ी पैसे जो भी रखते हैं वो सब रख के अब मैं पूजा कर देती हूँ, जैसा भी करते हैं, ढंग अपना अपना है। वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक कर देना। जो मैंने DIY किए हैं, अगर आपका भी मन है करने का तो प्लीज़ ज़रूर करिए। अपने हाथों की बनी चीज़ों से अपना घर सजाइए, उसकी एक अलग ही खुशी आपको मिलेगी। तो मिलते हैं फिर नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए सभी को नमस्ते, राधे राधे। खुश रहिए, अच्छे से त्यौहार मनाइए, अपना अपने बड़ों का बच्चों का ध्यान रखिए। राधे राधे।